ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं विभाष कुमार झा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में राज्यों के गृह मंत्रियों का दो दिवसीय चिंतन शिविर आज से हरियाणा के सूरजकुंड में शुरू हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल इस शिविर को संबोधित करेंगे। प्रदेश सरकार ने राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर एक नवंबर को प्रदेश के सभी शासकीय कार्यालयों और संस्थाओं के लिए स्थानीय अवकाश घोषित किया है। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में हिरासत में लिए गए आईएएस अधिकारी समीर बिश्नोई सहित दो अन्य आरोपियों को विशेष अदालत ने चौदह दिन की न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया है। और प्रदेश में आज भाईदूज और मातर का पर्व पारंपरिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। नहाय खाय के साथ कल से शुरू हो रहा है छठ पर्व। और अब समाचार विस्तार से। राज्यों के गृह मंत्रियों का दो दिवसीय चिंतन शिविर आज से हरियाणा के सूरजकुंड में शुरू हो गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल इस शिविर को संबोधित करेंगे। राज्यों के गृह मंत्री और केंद्रशासित प्रदेशों के उपराज्यपाल तथा प्रशासक इस सम्मेलन में शामिल हो रहे हैं। राज्यों के गृह सचिव, पुलिस संगठनों और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के महानिरीक्षक भी चिंतन शिविर में हिस्सा ले रहे हैं। सम्मेलन के छह सत्रों में पुलिस बलों के आधुनिकीकरण, साइबर अपराध प्रबंधन और भूमि सीमा प्रबंधन के साथ ही तटीय सुरक्षा और मादक पदार्थों की तस्करी जैसे मुद्दों पर विचार विमर्श किया जाएगा। छत्तीसगढ़ राज्य आगामी एक नवंबर को अपनी स्थापना के तेईसवें वर्ष में प्रवेश करने जा रहा है। इस अवसर पर राज्य भर में विविध सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। राज्य स्तरीय कार्यक्रम रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में एक से तीन नवंबर तक आयोजित किया जाएगा। इस दौरान राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव और राज्य अलंकरण समारोह आयोजित होंगे। जिला मुख्यालयों में एक नवंबर को एक दिवसीय कार्यक्रम के आयोजन के संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी जिला कलेक्टरों को निर्देश जारी कर दिए हैं। निर्देश के अनुसार कार्यक्रम स्थल पर विभिन्न विकास की विभागीय प्रदर्शनी का आयोजन करने के साथ ही विभागों में विशेष उपलब्धियों को विशेष रूप से प्रदर्शित किया जाएगा। जिला स्तर पर स्थानीय कलाकारों के द्वारा एक नवंबर को एक दिवसीय सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। वहीं छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर एक से तीन नवंबर तक आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन भी किया जाएगा। रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में होने वाले इस महोत्सव में भारत के लगभग चौदह सौ जनजातीय कलाकारों के अलावा नौ देशों के करीब सौ जनजातीय कलाकार भी हिस्सा लेंगे। इस बीच राज्य सरकार ने राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर एक नवंबर को प्रदेश के सभी शासकीय कार्यालयों और संस्थाओं के लिए स्थानीय अवकाश घोषित किया है।
Chhattisgarh में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर प्रदेश में राजनीतिक सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। इसके तहत आज अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के छत्तीसगढ़ प्रभारी पीएल पुनिया पांच दिवसीय प्रवास पर रायपुर पहुंचे। श्री पुनिया ने रायपुर के सर्किट हाउस में कांग्रेस पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की बैठक ली। श्री पुनिया कल अट्ठाईस अक्टूबर को जगदलपुर जाएंगे, जहां कांग्रेस पदाधिकारियों और वरिष्ठ कांग्रेसजनों के साथ वे बैठक में शामिल होंगे। इधर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश पदाधिकारियों ने भी विधानसभावार समीक्षा बैठकें शुरू कर दी हैं। इसी कड़ी में आज रायपुर के एकात्म परिसर में रायपुर विधानसभा क्षेत्र के वर्गवार समीक्षा बैठक के लिए विचार किया गया। इस अवसर पर क्षेत्रीय संगठन मंत्री अजय जामवाल, प्रदेश महामंत्री पवन साय, सांसद सुनील सोनी और पूर्व मंत्री राजेश मूणत, भाजपा जिलाध्यक्ष जयंती पटेल तथा संगठन के अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग मामले में हिरासत में लिए गए आईएएस अधिकारी समीर बिश्नोई और दो अन्य आरोपियों को विशेष अदालत ने चौदह दिनों की न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया है। मिली जानकारी के अनुसार प्रवर्तन निदेशालय ने रिमांड अवधि पूरी होने के बाद आज आईएएस अधिकारी समीर बिश्नोई, लक्ष्मीकांत तिवारी और सुनील अग्रवाल को रायपुर के विशेष सत्र न्यायालय में पेश किया, जहां से अदालत ने इन तीनों आरोपियों को जेल भेजने के निर्देश दिए। इस बीच छत्तीसगढ़ विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने राज्य सरकार पर आईएएस अधिकारी समीर बिश्नोई को निलंबित नहीं किए जाने पर सवाल उठाए हैं। श्री चंदेल ने आरोप लगाया कि समीर बिश्नोई को चौदह दिन की रिमांड और अब न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेजने के बाद भी राज्य सरकार द्वारा निलंबित नहीं करना इस अधिकारी और सरकार के बीच सांठगांठ का संदेह पैदा करता है। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर धान खरीदी एक नवंबर से शुरू होगी। इसके लिए प्रदेशभर में धान खरीदी केन्द्रों में तैयारियां लगभग पूरी कर ली गई हैं। राज्य सरकार ने धान खरीदी के लिए आज से दो दिवसीय पूर्वाभ्यास शुरू किया है। इसके सफल होने के बाद धान खरीदी की प्रक्रिया निर्धारित तिथि से शुरू की जाएगी। गौरतलब है कि राज्य सरकार ने इस वर्ष समर्थन मूल्य पर 110 लाख मीटरिक टन धान खरीदने का लक्ष्य रखा है। प्रादेशिक समाचार आप रायपुर आकाशवाणी से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने कहा है कि अधिकारों के प्रति जागरूकता और संस्कृति के संरक्षण के साथ साथ युवाओं की क्षमता के सदुपयोग से ही आदिवासी समाज का उत्थान हो सकता है। अपने छिंदवाड़ा प्रवास के दौरान युवा जनजाति प्रतिभा सम्मान और सामाजिक मिलन समारोह को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने कहा कि संविधान में आदिवासी समुदायों को अनेक अधिकार दिए गए हैं। लोगों को इन प्रावधानों की जानकारी होनी चाहिए ताकि वे अपने हितों की रक्षा स्वयं कर सकें। बस्तर के चिंतलनार में पदस्थ कमांडेंट की मौत होने की खबर है। बताया जाता है कि कोबरा 201 बटालियन के कमांडेंट सौमित्र रॉय की बीती रात अचानक तबीयत बिगड़ने पर उन्हें रायपुर लाकर एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। दीपावली के पांच त्योहारों की कड़ी में आज भाईदूज का पर्व पारंपरिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। राजधानी रायपुर सहित प्रदेशभर के विभिन्न जिलों में भाईदूज के मौके पर बहनों ने भाइयों के माथे पर टीका लगाया और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। इस अवसर पर भाइयों ने भी बहनों को उपहार दिए। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाए जाने वाले इस पर्व को यम द्वितीया भी कहते हैं। भाई के प्रति बहन के स्नेह को अभिव्यक्त करने वाले इस पर्व को लेकर एक किंवदंती यह भी है कि यम देवता ने अपनी बहन यमी को लंबे इंतजार के बाद इस दिन दर्शन दिए थे, तभी से यह प्रथा चली आ रही है। इधर प्रदेश के विभिन्न जिलों में आज मातर का त्यौहार भी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। वहीं मुंगेली के सारथीपारा में गौरा गौरी का पर्व उत्साह के साथ मनाया गया। परंपरा के अनुसार भगवान शिव पार्वती के विवाह की रस्म निभाई गई और शोभा यात्रा निकाली गई। गौरतलब है कि आज के दिन राउत समुदाय के लोग मैदानों में गायों के झुंड के बीच हैरत अंगेज करतब दिखाते हैं। वहीं शाम को मड़ई का आयोजन भी किया जाता है। प्रदेश में छठ पर्व की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। कल नहाय खाय रस्म के साथ इस पर्व की शुरुआत होगी। इसके लिए रायपुर में खारून नदी के महादेव घाट सहित प्रदेश के अन्य नदी घाटों पर तैयारियां चल रही हैं। वहीं नदी तालाबों के घाटों पर भी व्रत करने वालों के लिए सभी व्यवस्थाएं की जा रही हैं। आज भिलाई, चरौदा, जामुल कुम्हारी में भी तालाबों के किनारों पर छठ पर्व की तैयारियों को अंतिम रूप दिया गया है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का तीसरा चरण आज से शुरू हो गया है। विकासखंड स्तर पर आयोजित तीसरे चरण की यह प्रतियोगिता दस नवंबर तक चलेगी। इससे पहले राजीव युवा मितान क्लब स्तर और जोन स्तर पर ये प्रतियोगिताएं हो चुकी हैं। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ के पारंपरिक खेलों को बढ़ावा देने और खिलाड़ियों को मंच प्रदान करने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़िया ओलंपिक खेलों का आयोजन छह चरणों में किया जा रहा है। इस खेल में गिल्ली डंडा, पिटूल, संखली, लंगड़ी दौड़, कबड्डी, खो खो, रस्साकशी, बांटी, बिल्लस, फुगड़ी, गेड़ी दौड़, भौरा, लंबी कूद और सौ मीटर दौड़ को शामिल किया गया है। कुछ खबरें संक्षेप में भी सुन लीजिए। भारतीय सेना का छिहत्तरवां पैदल दिवस है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस अवसर पर देश के बहादुर पैदल सैनिकों को शुभकामनाएं दी हैं।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल दुर्ग जिले के बेलौदी गांव में अपने स्वजनों और ग्रामीणों के साथ गोवर्धन पूजा का पर्व मनाया। इस अवसर पर गौरी गौरा की उन्होंने पूजा अर्चना भी की। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और सांसद अरुण साव, विधायक पुन्नूलाल मोहले सहित भाजपा के मुंगेली जिला पदाधिकारियों ने नगर भ्रमण कर लोगों से मुलाकात कर दीपावली और गोवर्धन पूजा की उन्हें बधाई दी। राजनांदगांव में पहली बार अस्थि बाधित दिव्यांगों के लिए कल 28 अक्टूबर से तीन दिवसीय व्हील चेयर क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। बलरामपुर रामानुजगंज जिले के जौराही गांव में जंगली सुअर के हमले में एक ग्रामीण युवक की मौत हो गई। कोरबा जिले के लेमरू थाना क्षेत्र के अंतर्गत सतरेंगा मार्ग पर हाईवा की चपेट में आने से दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। और दुर्ग में शिवनाथ नदी के उरला एनीकट से जिला राहत और बचाव दल के जवानों ने आज एक युवक का शव बरामद किया है। पुलिस के अनुसार ये युवक कल शाम से ही अपने घर से निकला हुआ था। उसके बाद से परिजन इसकी तलाश कर रहे थे। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में राज्यों के गृह मंत्रियों का दो दिवसीय चिंतन शिविर आज से हरियाणा के सूरजकुंड में शुरू हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल इस शिविर को संबोधित करेंगे। प्रदेश सरकार ने राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर एक नवंबर को प्रदेश के सभी शासकीय कार्यालयों और संस्थाओं के लिए स्थानीय अवकाश घोषित किया है। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में हिरासत में लिए गए आईएएस अधिकारी समीर बिश्नोई सहित दो अन्य आरोपियों को विशेष अदालत ने चौदह दिन की न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया है। और प्रदेश में आज भाईदूज और मातर का पर्व पारंपरिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। नहाय खाय के साथ कल से शुरू हो रहा है छठ पर्व। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।